वैलिडिटी। तो अगर आप एसएससी बैंक
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SuperCoaching IAS byTestbook में। कैसे हैं आप सभी?
And defence जैसे exam की तैयारी कर रहे हैं तो अपने एग्जाम को बनाइए अपना Valentine और अभी शुरू करिए प्रिपरेशन।
A very warm good morning to all of you. काफी दिन बाद मुलाकात हुई, that is ट्रू। जय हिंद ज्योति, जय हिंद, प्रणाम, खुश रहिए हर्षित। गुड मॉर्निंग ममता।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का।
तो आवाज़ भी क्लियर आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, आवाज़ इज टोटली क्लियर। <laughs> शुरू हो गए। नमस्कार मनीषा, ये ऐड मस्त है। हाँ सच बात है ना, प्यार व्यार सब धोखा है, पढ़ ले बेटा, मौका है तो वैलेंटाइन को बनाइए, वैलेंटाइंस डे को बनाइए अपनी पढ़ाई को अपना Valentine. Good morning, good morning Yashu, good morning Shivani, good morning Mohan, good morning Divanjali, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, all clear, बहुत बढ़िया। दोस्तों मेरा नाम kinjal चौधरी है, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं टेस्टबुक पर। एंड हमारे एनवायरनमेंट के Previous Year Questions कंटिन्यू करने वाले हैं। एंड आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहाँ पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स भी मिल जाएंगे। जैसा हम बता रहे थे, Selection se Pyar सेल हम रन कर रहे हैं आज और कल, जिसके अंदर आपको मिल रहा है 16 महीने का सब्सक्रिप्शन, जीएस का भी ऑप्शनल का भी, केवल पच्चीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में। ये ऑब्वियसली तब है जब आप कूपन कोड, जो कि मेरा नाम है, क्या है, KINJAL, kinjal का इस्तेमाल करेंगे तो आपको डिस्काउंट भी मिलता है। इस कीमत पे है आपको GS course, optional course, subject course, CSAT के कोर्स, हिंदी इंग्लिश दोनों में courses, daily live classes, recorded classes, mock test, practice question, study note सभी कुछ मिलेंगे। सुपर टीचर्स के द्वारा बनाए गए कोर्सेज भी मिलेंगे केवल पच्चीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में। बाकी आप मेरी डेली लाइव क्लासेस में भी जुड़ सकते हैं। साढ़े तीन बजे हमारे ऐप पर भी क्लास होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसमें भी आप ज़रूर जुड़ें और इसका हिस्सा ज़रूर बने, काफ़ी कुछ आप सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे चैनल में डेली लाइव क्लासेस हो रही हैं, तो अब तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हैं, जल्दी से जाइए जाके सब्सक्राइब कीजिए। तो पहला सवाल, पहला सवाल आपके स्क्रीन पर आने जा रहा है कुछ इस प्रकार। आपका समय भी शुरू हो गया है। किन्होंने पहली बार डीप इकोलॉजी टर्म पहली बार इस्तेमाल किया था? चार ऑप्शन है आपके पास, ओडम, रोंकियर, क्लेमेंट्स या नीस।
Skip, C C C D D D. Okay Nidhi, कैसी हैं आप? Good to see you. तो भाई पहला सवाल समय होता है समाप्त। आप में से काफ़ी लोगों ने जवाब सही दिया है। देखिए यूपीपीएससी में आया था ये 2014 में, तो ये जवाब डी है जैसा शिजुका ने अभी बताया। तो आर्न नेस एक नॉर्वेजियन फिलोसफर थे, उन्होंने ही ये टर्म डीप इकोलॉजी कॉइन किया था। देखिए मतलब क्या होता है, इकोलॉजी दो प्रकार में डिवाइड किए गए, deep ecology, shallow ecology. Shallow ecology कहता है कि इंसान स्पेशल है, इंसान की जो ज़रूरत है उनको अहमियत दी जानी चाहिए। वहीं डीप इकोलॉजी कहता है कि हर जीव जिसमें जान है, इररिस्पेक्टिव वो इंसान के लिए कितना फायदेमंद है कितना नुकसानदायक है, इररिस्पेक्टिव ऑफ that, यदि वो जन्म लिया है तो उसकी पृथ्वी में आवश्यकता है और उसको वही सम्मान मिलना चाहिए जो इंसान को मिलता है, है ना। तो that is the concept of deep ecology. तो ऐसा मत कीजिए पेड़ है क्या ही है काट देते हैं, नहीं। Deep ecology extreme form of ecological upheaval था एक जमाने में जो देखने मिला था। क्लियर है, याद रहेगा सभी को। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है इकोलॉजिकल निश का जो कंसेप्ट है किन्होंने स्टार्ट किया था? Grinnell, Darwin, Odum, Park. ए इस पर एक बार चर्चा भी हमने की है। ए देखिए इस प्रकार से अगर हम कवर कर रहे हैं एनवायरनमेंट को कि जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं ना सब कुछ कवर हो जाएँगे। ए बहुत बढ़िया, तो समय हुआ आपका समाप्त। सही कह रहे हैं आप लोग, आंसर इज ए। ग्रिनल नहीं दिया है इकोलॉजिकल और एनवायरमेंटल निश, एंड इसी की व्याख्या ग्रिनल नहीं की है। इकोलॉजिकल निश क्या है, पिछली क्लास तो इसी पर हमने डेडिकेट कर दी थी पूरी की पूरी। चलिए अगला सवाल देखते हैं ग्रिनल के बाद। इकोलॉजिकल फुटप्रिंट को नापा किस यूनिट में जाता है? यूपीआरओ एआरओ के प्री में आया है। ग्लोबल हेक्टेयर्स, नैनोमीटर, हपस क्यूबिक फुट या क्यूबिक टन में।
Good morning Kajal, good morning collector साहिबा। C C C C C A A global hectares A hops cubic foot, कहाँ सुन लिया आप लोगों ने ये टर्म? चलिए भैया, तो आपका समय हुआ समाप्त। ग्लोबल हेक्टेयर्स इकोलॉजिकल फुटप्रिंट नापा जाता है ग्लोबल हेक्टेयर्स में कि आप जो इस्तेमाल कर रहे हो पृथ्वी के रिसोर्सेज को, इसको कितने हेक्टेयर ऑफ अर्थ ने मिल के बनाया है, है ना। Fruits, vegetable, food, fibre, wood, fibre, fossil fuel, सभी को जो कितना हेक्टेयर ऑफ सी ओ टू ये सिक्वेस्टर करने में लगेगा, उस कंटेक्स्ट में नापा जाता है। तो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट को नापा जाता है ग्लोबल हेक्टेयर्स में। आप में से काफ़ी लोगों ने कहा हॉपस क्यूबिक फुट, तो आपको मैं बता देता हूँ हॉपस क्यूबिक फुट क्या होता है। ये बेसिकली जो लकड़ी काटी गई है ना, टिम्बर, कितना टिम्बर काटा गया उसको नापने का एक पैमाना है जो कि ब्रिटेन में इस्तेमाल किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। मिलेनियल इकोसिस्टम असेसमेंट ने इकोसिस्टम सर्विसेज को provisioning, support, regulating, cultural services में बांटा है। इनमें से कौन से सपोर्ट सर्विस हैं? Production of food and water, control of climate and disease, nutrient cycling and pollination, maintenance of diversity. UPSC pre 2012। Sir TestBook 2024 students के लिए क्या स्पेशल कर रही है? देखिए आपके लिए यहाँ पर हम लेकर के आए हैं, ये जो इस वक्त जो हम Previous Year Questions कर रहे हैं, ये 2024 में भी इंपॉर्टेंट है, 25 में भी इंपॉर्टेंट है, 26 में भी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो हम कर रहे हैं दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आप इसका हिस्सा ज़रूर बने, अच्छे से पढ़ें, काफ़ी कुछ आप सीखेंगे। बाकी हमारे प्लेटफॉर्म पे भी हम बहुत कुछ नया लेकर के आने वाले हैं, तो आप इसका भी हिस्सा ज़रूर बन सकते हैं। और अभी सेल भी चल रहा है, जैसा आप नीचे टिकर में भी देख रहे हैं। सी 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 सी। जनता जनार्दन विद्यार्थीगण, क्या है जवाब? C, C, nutrient cycling and crop pollination, है ना, production of food and water, provisioning services है, है ना, control of climate and disease. अगर आप देखें तो कंट्रोल है यानी रेगुलेट कर रहा है तो रेगुलेटिंग सर्विसेज है। मेंटेनेंस ऑफ डाइवर्सिटी मेंटेन कर रहा है यानी रेगुलेट कर रहा है, रेगुलेटिंग सर्विस है। लेकिन nutrient cycling and crop pollination ये एक सपोर्ट सर्विस है। न्यूट्रिएंट साइक्लिंग होगी, क्रॉप पॉलिनेशन होगा तो ही तो एग्रीकल्चर होगा, तो ही तो provisioning service like production of food हो पाएगा, है कि नहीं? तो ये सपोर्ट करता है अन्य सर्विसेज को। जंगल तभी लगेंगे तभी तो आपको जंगल में जाएंगे, अच्छा लगेगा, तो कल्चरल सर्विसेज होंगे। तो इसलिए आंसर क्या है? सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बायोनॉमिक्स के संदर्भ में पूछा गया है, यूपी यूडीए एलडीए के पेपर में आया था। तीन स्टेटमेंट जरा बताइए क्या है सही विथ रिस्पेक्ट टू बायोनॉमिक्स। जिनको नहीं दिख पा रहा, ऑप्शन ए का है वन ओनली, बी का है वन एंड टू, सी है टू एंड थ्री, डी है ऑल। डी तो मैं हुआ समाप्त। All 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 सब कह रहे हैं ऑल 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 ऑल। किसी ने कुछ और दिया? यशु कह रहे हैं सी, या पिछले वाले का जवाब दिया था उन्होंने सी, पिछले वाले का था शायद। आंसर डी नहीं है जो आप लोगों ने दिया, आंसर सी है। बायोनॉमिक्स ही इकोलॉजी है, इकोलॉजी को ही कहते हैं बायोनॉमिक्स, है ना, उसी के लिए दूसरा टर्म है। इसका मतलब होता है जो नेचुरल सिस्टम है वो कैसे ह्यूमन सिस्टम्स के साथ इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, इनकी जो पढ़ाई है that is bionomics, bio plus economics, bionomics rather economics कहना गलत होगा। बायो का मतलब होता है लाइफ, नोमोस का मतलब लॉ, तो लाइफ रिलेटेड लॉ क्या है, है ना, बेसिकली इकोलॉजी के लिए ये टर्म का इस्तेमाल किया जाता है। यूपीएससी से भी टफ क्वेश्चन लग रहे हैं। हाँ, इकोलॉजी में स्टेट पीएससी में कई बार टफ क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं जब कोर इकोलॉजी आती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं।
वाटर सिस्टम में डेंसिटी ग्रेडियंट इनमें से कौन सा बताता है? इकोक्लाइन, हैलोक्लाइन, पीक्नोक्लाइन, थर्मोक्लाइन। वैसे तो ये प्रॉपर ज्योग्राफी का सवाल हो गया, लेकिन इकोलॉजी में भी इकोक्लाइन वगैरह हम पढ़ते हैं, तो क्या है बताइए जरा। Density gradient of the water system, UPPSC 2016। Harshad क्या है? सी। पवन भी सी कह रहे हैं, शिजुका भी कह रही हैं, कह रही हैं I guess. Manisha A, ecocline. Jyoti C, collector साहिबा A, Mishti B, Anoop B, halocline B, Kajal. Okay, बाकी क्या कह रहे हैं? तो देखिए भैया, समय आपका समाप्त होता है। क्लाइन का मतलब होता है ग्रेडियंट, बदलाव, है ना। हेलो का मतलब हेलाइन, सैलिनिटी। सैलिनिटी की जब ग्रेडियंट नापी जाए तो उसे क्या कहेंगे? हेलोक्लाइन। थर्मो का मतलब टेम्परेचर, कैसे टेम्परेचर बदल रहा है वो जो लाइन बताएगा उसे क्या कहेंगे? थर्मोक्लाइन। पीकनो का ही मतलब है डेंसिटी, तो पानी की डेंसिटी कैसे बदल रही है वो कौन बताएगा? पीकनोक्लाइन। इकोक्लाइन क्या है? ये जनरल टर्म है, कोई भी इकोलॉजिकल फैक्टर की ग्रेडियंट किससे बताई जाती है? इकोक्लाइन। इकोक्लाइन के ही अंदर हेलोक्लाइन भी एक प्रकार का इकोक्लाइन है, पीकनोक्लाइन भी एक प्रकार का इकोक्लाइन है, थर्मोक्लाइन भी एक प्रकार का इकोक्लाइन है, है कि नहीं? तो आंसर क्या है? सी, पीकनोक्लाइन। हम जब ज्योग्राफी में पढ़ते हैं ओशंस के बारे में तो उसमें हम पढ़ते हैं ना पानी की डेंसिटी कैसे बदलती है जैसे जैसे आप गहरे पानी में जाते हैं, सैलिनिटी कैसे बदलती है, टेम्परेचर कैसे बदलता है। याद है उस वक्त हमने पढ़ा है हेलोक्लाइन, पीकनोक्लाइन, थर्मोक्लाइन, पढ़ा है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऑप्टिमम कंसंट्रेशन कार्बन डाइऑक्साइड का एटमॉस्फेयर में यूजुअली कितना देखने मिलता है? यूपीपीएससी प्री 2017, 0.02%, 0.03%, 0.04%, 0.05%। याद करो, देखिए पेपर बनाने वाले सब जानते हैं, नाइट्रोजन ऑक्सीजन तो आपको याद रहता है, क्या कार्बन डाइऑक्साइड याद रहता है? समय समाप्त हुआ। क्या आंसर दे रहे हैं? सी, डी, और टाइम ले लीजिए। चलिए ठीक है, तो आंसर इज सी 0.04% है ना। कार्बन डाइऑक्साइड अगर आप देखें कितना देखने मिलता है आपको, आप देख सकते हैं CO2 is 0.0407%। तो आंसर क्या होता? 0.04%। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? एक टाइम में ऐसे सवाल भी आया करते थे। ग्रीन पीस इंटरनेशनल क्या जवाब दे रहे हैं? C, A, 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 C, C, Ottawa, Ottawa, Amsterdam, Netherlands में है एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो नीदरलैंड्स में है, सही कह रहे हैं, तो एम्स्टर्डम में है, एम्स्टर्डम नीदरलैंड्स में है ग्रीन पीस, जो कि एनवायरमेंटल एनजीओ है, काफ़ी फेमस रहता है and activism with respect to environment काफ़ी ज़्यादा ये करते हैं, तो उसके लिए फेमस भी रहते हैं। कहाँ पर लोकेटेड है ग्रीन पीस इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर? एम्स्टर्डम नीदरलैंड्स में। चलिए अगला सवाल, 1997 में वर्ल्ड एनवायरनमेंट कॉन्फ्रेंस कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था? रियो में, नाइरोबी में, क्योटो में, न्यूयॉर्क में।
उत्तराखंड पीसीएस। अब देखिए 1997 का वर्ल्ड एनवायरनमेंट कॉन्फ्रेंस बड़ा इंपॉर्टेंट था। क्या जवाब है? A A A A Rio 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 Rio, Kyoto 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 Kyoto. चले तो समय भी हुआ समाप्त। And answer is C Kyoto. Kyoto में ही आपको देखने मिला है वर्ल्ड एनवायरनमेंट कॉन्फ्रेंस क्योटो में, क्योटो प्रोटोकॉल जहाँ पे बना है, U N F triple C का हुआ था एंड वहीं से ये सामने देखने आया, क्योटो प्रोटोकॉल आया, वहीं से शुरुआत हुई है और 2005 में ये एग्जिस्टेंस में देखने मिला। तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट कॉन्फ्रेंस 1997 का क्योटो में ऑर्गेनाइज हुआ था। चलिए अगला सवाल देखते हैं। कई बार जो ट्रांसप्लांटेड सीडलिंग्स होते हैं वो ग्रो नहीं कर पाते, बर्बाद हो जाता है। क्यों ऐसा होता है? Kyoto is in Japan, yes. Kyoto का सिस्टर सिटी इंडिया में कौन सा है वैसे, कोई बताएगा? C C C C C C, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आंसर सी ही है। देखिए तुक्का लगाया थी इस प्रकार के सवालों में ना आपको कॉमन सेंस इस्तेमाल करना ही पड़ता है। जिसको आप तुक्का कह रही हो बेसिकली आपका गट फीलिंग है, कॉमन सेंस है, तो उससे भी आप आंसर कर सकते हैं। तो अपने गट फीलिंग को मजबूत करें। तो आंसर सी है।
तो रूट्स में क्या होता है, उन अब सीड्स देखेंगे तो उनमें ऐसे उनके जो रूट हेयर्स होते हैं, सीडलिंग्स जो हैं, प्लांट ग्रो हो रहा है तो उसमें इस प्रकार से रूट के रूट हेयर्स रहते हैं। अब जब ट्रांसप्लांट करते हैं ना तो ये रूट हेयर्स डैमेज हो जाते हैं। रूट हेयर्स का क्या काम होता है? सॉइल से पानी और न्यूट्रिएंट को खींचना। अब ये जो सीडलिंग्स हैं, छोटे छोटे पौधे हैं, ये अगर आप देखें तो जाहिर सी बात है इनमें जो ये डैमेज हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं तो पानी और न्यूट्रिएंट खींच नहीं पाते हैं, है ना। तो दोनों बिल्कुल सही है। तो आंसर है सी, रूट हेयर्स लॉस्ट हो जाते हैं। चलिए, नष्ट हो जाते हैं। रैप्टर राम राम जी, चलिए कोई बात नहीं, लेट हैं, दस सवाल आपके हो चुके हैं। चलिए अगला सवाल, अगला सवाल, अगला सवाल। इकोटोन एक जोन ऑफ जंक्शन या फिर ट्रांजिशन है दो बायोम्स के बीच में। ये अगर आप देखें तो फीचर्स दोनों ही बायोलॉजिकल कम्युनिटी से अडॉप्ट करता है। जरा बताइए क्या होगा जवाब। C C C, both both both, C. Straight forward है। इकोटोन पे तो विस्तृत चर्चा हमने की है, आज थोड़े कठिन वाले सवाल लाया हूं, लेकिन उस पर अभी थोड़ा स्टार्टिंग में पहला बॉल क्या होता है, पहला बॉल ट्रायल होता है ना, तो ट्रायल बॉल अभी डाला गया है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आप में से अधिकांश लोगों ने जवाब, अधिकतर क्या सभी ने जवाब दिया है सी। तो आंसर सी है। इनकरेक्ट ढूंढ रहे थे, नहीं नहीं, आंसर सी है। इकोटोन क्या है? दो बायोम्स, दो इकोसिस्टम के बीच में एक जंक्शन है और इसमें दोनों ही कम्युनिटी के आपको कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देखने मिलती है। दोनों बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इकोटोन एक बॉडी ऑफ वाटर दूसरे बॉडी ऑफ वाटर को मिले तब भी देखने मिलता है। इकोटोन पॉसिबल नहीं है between two different biomes like terrestrial and water. जरा बताइए क्या होगा जवाब। Trial ball number two, Yashu C. Option standard है, ए मतलब वन ओनली, बी मतलब टू ओनली, सी मतलब बोथ, डी मतलब नीदर वन नॉर टू। हर्षिते ए ए ए।
Tube mate, neither one nor two. Okay KJ, no problem. A A A A A A, बढ़िया जवाब अगर आप देखें answer is A, one only. Ecotone कब होता है? जब दो body of water like fresh water समुद्र से मिल रहा हो और फ्रेश वाटर और सेलाइन वाटर के बीच में भी इकोटोन हमको देखने मिलता है, एस्चुरी है ना, है कि नहीं एक इकोटोन। वैसे ही टेरेस्ट्रियल एंड वाटर बायोम मिले तो भी मिलता है। मैनग्रोव क्या, एक तरफ लैंड एक तरफ समुद्र, उसके बीच में मैनग्रोव इकोसिस्टम। नदी है, वैसे ही नदी का बैंक है, ये क्या है, एक तरफ टेरेस्ट्रियल एक तरफ रिवर, नदी का जो किनारा है ये कौन सा हो गया, लैंड और वाटर बेस्ड के बीच में इकोटोन। तो स्टेटमेंट टू बिल्कुल गलत हो जाता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। मैनग्रोव फॉरेस्ट एक इकोटोन है मरीन और टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में। लार्ज प्लांट जो अपने ग्रो करते हैं, roots attached to the submerged, जमीन में रखते हैं, fresh water and marine ecotone के बीच में भी देखे जाते हैं। जरा बताइए क्या करेक्ट है। मैनग्रोव लार्ज प्लांट हैं जो कि जिनके रूट्स जमीन से अटैच्ड होते हैं, जो कि सबमर्ज रहता है, fresh water and marine ecotone दोनों में देखा जाता है। पिछले सवाल में रैप्टर आप कह रहे हैं लैंड एंड वाटर के बीच में, लैंड एंड वाटर के बीच में सुंदरबन हो सकता है कुछ जगहों पे, लेकिन देखिए सुंदरबन बहुत बड़ा है, वहां पे अपने आप में कई प्रकार के इकोटोन आपको देखने मिलेंगे। वैसे फ्रेश वाटर और मरीन इकोटोन में लार्ज प्लांट्स देखने मिलते हैं जो कि सबमर्ज्ड रहते हैं रूट्स उनके और ज़मीन से चिपके रहते हैं। क्या है जवाब? सी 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 ए ए सब दिया है आप लोगों ने, आंसर सी है। दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। मैंग्रोव फॉरेस्ट क्या है? मरीन और टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के बीच का एक इकोटोन है, सही बात है। और मैंग्रोव फॉरेस्ट में अगर आप देखोगे तो ये fresh water and marine ecotone के बीच में देखा जाता है, जिसमें लार्ज प्लांट्स होते हैं, सबमर्ज्ड रूट रहता है, वहां पर देखा जाता है। दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। ओवर थिंकिंग जो की है उन्होंने गलत किया यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। इकोटोन के फॉर्मेशन के संदर्भ में दो स्टेटमेंट है, ऑप्शन स्टैंडर्ड है। ए मतलब वन ओनली, बी मतलब टू ओनली, सी मतलब बोथ, डी मतलब नीदर वन नॉर टू। जरा बताइए क्या है जवाब।
न्यूमेटोफोर्स, बिल्कुल। क्या जवाब है 14 का? यति पवन कह रहे हैं सी, बाकी A, Poonam C, Manisha A, Mishti A, R K A, Anoop C, C C C C C. बाकी क्या करेंगे? माफ कीजिएगा, सेकंड स्टेटमेंट नहीं दिखा। सेकंड स्टेटमेंट में क्या है, साफ साफ कह रहा है कि पहाड़ों में बहुत ज़्यादा क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी देखने मिलती है, जिस वजह से कई इकोटोन्स देखने मिलते हैं पहाड़ों के स्लोप्स में। सी, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। फिजिकल एनवायरनमेंट में चेंजेस आते हैं, जिस वजह से अगर आप देखें तो इंटरफेस, एक तरफ जंगल है, है ना, इस प्रकार से, और इतने पार्ट में जंगल को क्लियर कर दिया है हमने, तो क्या होगा? जाहिर सी बात है जितने पार्ट में जंगल को हमने क्लियर किया है, इतना क्लियर्ड लैंड है, इतना फॉरेस्ट है, तो ये क्या हो गया, एक शार्प इकोटोन हमको फॉरेस्ट और क्लियर्ड लैंड के बीच में देखने मिलेगा। सही बात है, स्टेटमेंट वन तो बिल्कुल सही है। स्टेटमेंट टू अगर आप देखें, पहाड़ों की बात हो रही है, पहाड़ों में अगर आप देखें तो जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाती है आपको अलग अलग वेजिटेशन के रूप देखने मिलते हैं कि नहीं। नीचे में ब्रॉड लीफ, नीचे में देखोगे तो डेसिडुअस फॉरेस्ट मिलेगा, थोड़ा ऊपर जाओगे तो आपको ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट देखने मिलते हैं, और ऊपर जाओगे तो टेम्परेट एवरग्रीन या फिर कॉनिफर मिलता है, और ऊपर जाते हैं तो ग्रासलैंड्स देखने मिलते हैं, उसके ऊपर जाओगे तो हो सकता है वो टोटली आइस कैप्ड रहता हो। तो इस प्रकार से अलग-अलग इकोटोन्स हमको पहाड़ों के स्लोप में देखने मिलते हैं, जो अलग-अलग इकोसिस्टम के बीच में देखे जाते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे, बिल्कुल सही हो जाते हैं। चलिए, आपके पीछे छिप गया है सर, हिंदी में पढ़ती, ओहो आई अंडरस्टैंड, लेकिन मैंने बोल दिया था, पढ़ के बता दिया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 15, दो स्टेटमेंट है आपके समक्ष। एक वेल डेवलप्ड इकोटोन में कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो इंटायरली डिफरेंट होते हैं एडजॉइनिंग इकोसिस्टम के कम्युनिटीज से। इकोटोन सिर्फ और सिर्फ नेचुरली बनते हैं।
A A A C A A A C A A A A A well developed ecotone अगर आप देखें तो उसमें कई ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो बस और बस उस इकोटोन में ही पाते हैं, पाए जाते हैं। इसको क्या कहते हैं, कौन सा इफेक्ट बताइए जल्दी से। इकोटोन क्या सिर्फ नेचुरली बनते हैं? नहीं, अभी तो एग्जांपल दिया था, फॉरेस्ट लैंड है, इसको जाके मैंने इतने इलाके में जंगल क्लियर कर दिया तो ये क्लियर्ड लैंड हो गया, और इसके बीच में ये जो बाउंड्री बनेगा ये एक इकोटोन है। तो ये इकोटोन क्या नेचुरल है? नहीं, मैन मेड है, है ना। यहाँ पे एग्रीकल्चर करते हैं, इतना फॉरेस्ट है, ये फॉरेस्ट एग्रीकल्चर के बीच में मैन मेड इकोटोन है। तो स्टेटमेंट टू तो बिल्कुल गलत हो जाता है ना। क्या कहते हैं, कौन सा इफेक्ट? एज इफेक्ट, बहुत बढ़िया, एज इफेक्ट कहते हैं। स्टेटमेंट वन क्या है? एज इफेक्ट है। जैसे कि आप अगर देखें तो जहां पे एक लेक है, दूसरी तरफ लैंड है, तो बीच में मार्शी इलाका है, तो उस मार्शी इलाके में कई अलग प्रकार के प्लांट्स एंड एनिमल्स देखने मिलते हैं जो बस उसी मार्श में रहते हैं, तो वो क्या है? एज इफेक्ट है। चलिए, लेट हो गए, लेट हो गए साहना, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। चलिए अभी भी दस सवाल बच रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो स्टेटमेंट दिया गया है। Ecocline zone of gradual but continuous change है एक इकोसिस्टम से दूसरा, जब कोई शार्प बाउंड्री ना हो दोनों इकोसिस्टम्स के बीच में in terms of species composition. Ecocline अगर आप देखें तो अक्रॉस अलग अलग एनवायरमेंटल ग्रेडियंट हमको देखने मिलता है। C C C C C C.
दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। इकोक्लाइन क्या है? जैसे एक थर्मोक्लाइन बनाते हैं, एक प्रकार का इकोक्लाइन, ऊपर का पानी गर्म है, ट्रॉपिकल वाटर है, जैसे जैसे नीचे जाओगे पानी क्या होने लगेगा, ठंडा होने लगेगा। तो ये एक इकोक्लाइन हुआ जो कि क्या है, थर्मोक्लाइन है। और नीचे का पानी बॉटम ओशन वाटर देखोगे तो कोल्ड होता है, तो कोल्ड वाटर ऊपर वार्म वाटर और बीच में क्या है, ये थर्मोक्लाइन है जो कि एक प्रकार का इकोक्लाइन है। तो ग्रेजुअल बट कंटिन्यूअस चेंज हो रहा है एक इकोसिस्टम से दूसरे इकोसिस्टम में, जब कोई शार्प बाउंड्री ना एग्जिस्ट करे स्पीशीज कॉम्पोजिशन के भी संदर्भ में। तो स्टेटमेंट वन बिल्कुल सही है। इकोक्लाइन अगर आप देखें तो अक्रॉस एनवायरमेंटल ग्रेडियंट देखने मिलता है, टेम्परेचर में मिलेगा, सैलिनिटी में मिलेगा, अलग अलग इकोक्लाइन हम बनाते हैं, डेंसिटी के संदर्भ में बना सकते हैं, तो मॉइस्चर के कंटेक्स्ट में बना सकते हैं, तो अलग अलग प्रकार के इकोक्लाइन बन सकते हैं। तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। आंसर है सी, वन एंड टू बोथ। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। दो स्टेटमेंट है। एज इफेक्ट का मतलब होता है पॉपुलेशन या कम्युनिटी स्ट्रक्चर में बदलाव जो कि दो हैबिटेट्स के बाउंड्री में देखा जाता है। वो ऑर्गेनिज्म जो कि प्राइमरीली मोस्ट अबंडेंटली इन जोन में रहते हैं, इनको एज स्पीशीज कहते हैं। जल्दी से बता दीजिए क्या है जवाब। ऑप्शन स्टैंडर्ड है, ए मतलब वन ओनली, बी मतलब टू ओनली, सी मतलब बोथ, डी मतलब नीदर वन नॉर टू। Seventeen, Shizuka C, Mohan C, Yashu C, आ गए डी वाले, D D D D D D D D. कई बार चिल्ला चिल्ला के सबको स्कीम बता दो। D D D D D D, इतना बार डी लिखोगे। <laughs> ओके ओके, हाँ कच्ची गोलियां नहीं की हैं, खेली हैं, हाँ अब सब पक गए हैं। तो क्या है, चलो अब तो सबको राज खुल ही गया है। सिंपल सवाल है, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, लेकिन आपसे क्या पूछा गया है यहाँ पे कौन सा इनकरेक्ट है, तो आंसर डी है, क्योंकि नन is incorrect, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हैं। अभी तो बताया आपको, एज इफेक्ट बताया, एज स्पीशीज भी बताया है, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हो जाते हैं। चलिए आम पक गए। <laughs> चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन, जीब्रोइड एक हाइब्रिड क्रॉस है। अरे यार सीधा आंसर डाल दिया, जल्दी से बता दो यहाँ पे, जीब्रोइड एक हाइब्रिड क्रॉस है किन दो जानवरों के बीच में? <coughs> सुना है जीब्रोइड के बारे में?
किन दो जानवरों को मिलने से उनका हाइब्रिड क्रॉस बनता है? जीब्रॉइड। सबने देख लिया, option A, option A. Male zebra female donkey, male zebra female donkey बनता है जीब्रॉइड। ये देखो तस्वीर। इमरान खान कहते हैं ना, मैं हूं तो पाकिस्तानी, भले मैं अंग्रेजों के साथ घूमूं फिरूं उठूं बैठूं, पर गधे पे काला वाइट पेंट कर दोगे तो वो जीब्रा तो नहीं बन जाता, शायद जीब्रॉइड बन जाए। तो जीब्रॉइड क्या है? एक हाइब्रिड क्रॉस है, मेल जीब्रा और फीमेल डोंकी के बीच में। हाइब्रिड क्रॉस क्यों कह रहे हैं? हाइब्रिड मतलब ये जो जीब्रॉइड है ये स्टराइल है, ये स्टराइल है, मतलब कि ये फर्दर बच्चे इसको नहीं होते, है ना, तो ये स्टराइल है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। पूरा मजा खराब कर दिया, एक सवाल यहाँ पे सीधा आंसर डाल दिया, पूरा मजा बिगाड़ दिया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19, क्या ट्रू है? Homeostasis का मतलब होता है स्टेबल इक्विलिब्रियम का maintenance through physiological functions. Cooling of human body, sweating process से जो पसीना आने से शरीर ठंडा होता है, ये भी एक प्रकार का Homeostasis है। बताइए जरा, ए मतलब वन ओनली, बी मतलब टू ओनली, सी मतलब बोथ, डी मतलब neither one nor two. C C B B B B C C C C C C B C के सिवा कोई कुछ कहना चाहेगा? सब तो सी ही कह रहे हैं भाई, हो क्या गया है, ऐसे थोड़ी चलेगा, कोई तो गलत जवाब दो। चलो ठीक है, अब दे रहे हो तो ठीक है। सी, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। देखिए Homeostasis, Homeostasis का मतलब ही क्या होता है? इक्विलिब्रियम, जैसा है यथास्थिति बनाए रखना। हमारा जो एनवायरनमेंट है उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक होती है कि वो हमेशा Homeostasis मेंटेन करना चाहता है, है ना। जैसे कि अगर किसी ग्रासलैंड Ecosystem है, वहां पे मान लो डियर ज्यादा हो गए तो उनको खाने वाले लायन भी बढ़ जाएंगे और धीरे धीरे डियर की संख्या वापस नॉर्मल हो जाएगी और कुछ टाइम बाद वो लायंस जिनको सपोर्ट करता है या वुल्फ जिनको सपोर्ट करता है वुल्फ भी कम हो जाएंगे। तो इस प्रकार से इंटरनल फीडबैक लूप्स बने रहते हैं इकोसिस्टम में, जिसके द्वारा इक्विलिब्रियम बनी रहती है। तो Homeostasis क्या है? स्टेबल इक्विलिब्रियम बनाए रखना। स्टेबल इक्विलिब्रियम कैसा हुआ? एक कटोरा है, यहाँ पे मैं एक कंचा रख देता हूँ, है ना, ये कंचा मैंने यहाँ पे रख दिया। अब इस कंचे को मैं जरा सा मूव करूंगा तो पहले जाएगा थोड़ा इधर उधर घूमेगा फिरेगा और वापस यहीं पर आ जाएगा। फिर इधर हिलाया, फिर इधर उधर घूमेगा घूमेगा, लेकिन गिर के वापस यहीं आ जाएगा। तो वैसे ही एनवायरनमेंट भी है, एक आध फैक्टर के साथ खेलोगे तो कुछ नहीं होगा, चीजें बदलेंगी बदलेंगी, लेकिन वापस इस प्रकार से लूप्स लगेंगे कि वापस वैसा ही हो जाएगा, है कि नहीं? तो ये क्या है? Homeostasis है, स्टेबल इक्विलिब्रियम है। ह्यूमन बॉडी भी वैसा ही हमारे शरीर में क्या होता है? होम्योस्टेसिस मेंटेन होता है। बॉडी टेम्परेचर हम मेंटेन करते हैं, है कि नहीं? हमारा बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्रीज पर मेंटेन रहता है। कैसे रहता है? ज्यादा भागे शरीर गर्म हो रहा है, भागने से होता है ना, फुटबॉल वगैरह बचपन में खेलते थे तो शरीर कैसा गर्म हो जाता था, लेकिन पसीना आता है तुरंत शरीर ठंडा हो जाता है और बॉडी वापस टेम्परेचर 37 डिग्रीज पर मेंटेन कर लेती है। तो this is a type of homeostasis. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो स्टेटमेंट है आपके समक्ष। ऑर्गेनिज्म इंटरनल एनवायरनमेंट में कॉन्स्टेंसी बनाना चाहते हैं, भले एक्सटर्नल एनवायरमेंटल कंडीशंस उनको अपसेट करना चाहें, उनकी होम्योस्टेसिस को बिगाड़ना चाहें। Statement one. Statement two, constant osmotic pressure का maintenance water and salt concentration के कंट्रोल के द्वारा जो मेंटेनेंस होता है उसको थर्मो रेगुलेशन कहते हैं। हिंदी में जो नहीं पढ़ पा रहे मैंने पढ़ के सुना दिया है। ऑप्शन स्टैंडर्ड है, ए मतलब वन ओनली, बी मतलब टू ओनली, सी मतलब बोथ, डी मतलब neither one nor two. Option two नहीं पढ़ पा रहे, फिर से बताता हूं। पानी और नमक की सांद्रता को नियंत्रित करके किसी जीव के तरल पदार्थ में निरंतर ऑस्मोटिक दबाव बनाए रखना थर्मोरेगुलेशन के रूप में जाना जाता है।
C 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 C, कोई सी के सिवा कुछ और कह रहे हैं? देवांजलि डी, हर्षित ए, हर्षित ए कह रहे हैं। श्रीनिधि क्या कह रहे हैं? यशु डी, सहाना सी। भैया कब समझोगे? आंसर ए है, वन ओनली। अंदाजा लगाओ यार, थोड़ा सोचो। ऑर्गेनिज्म, देखो स्टेटमेंट वन अभी आपको समझाया मैंने कैसे ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, इंटरनल एक आध चीजें बदलती हैं, लेकिन ओवरऑल आप देखो तो स्टेबल इक्विलिब्रियम में बना रहता है, इसी को कहते हैं Homeostasis. तो वही बात हो रही है, तो वन तो पक्का सही है, आप जानते ही हो, अभी मैंने एग्जाम्पल से भी समझाया आपको डियर शेयर ग्रासलैंड Ecosystem में। स्टेटमेंट टू, थर्मो का तो मतलब ही टेम्परेचर है ना। पिछले सवाल में जो आपको एग्जाम्पल दिया कि हम भागते हैं, शरीर गर्म हो जाती है लेकिन पसीना आता है, फिर टेम्परेचर हम ठंडा करके नॉर्मल बना लेते हैं, वो थर्मो रेगुलेशन है। ये तो ऑस्मोटिक प्रेशर की बात हो रही है, तो इसको क्या कहेंगे? थर्मो रेगुलेशन तो नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे? ऑस्मो रेगुलेशन कहेंगे, है ना। कांस्टेंट ऑस्मोटिक प्रेशर ऑर्गेनिज्म अपने बॉडी में बनाए रखते हैं वाटर एंड सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन के मूवमेंट से, via osmotic pressure, via osmotic process, उसी को क्या कहते हैं? ऑस्मो रेगुलेशन, है ना। तो answer is a, one only. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पढ़िए। एक्वेटिक एनिमल में osmotic concentration of body fluid change करता है उनके बाहर के पानी के कॉन्सेंट्रेशन के बदलाव के अनुसार। इन एनिमल्स को, पानी में रहने वाले एनिमल्स को, प्लांट्स को कन्फर्मर कहते हैं। बताइए क्या होगा जवाब? ये पता था, सोचा बी को भी लपेट लेते हैं, ऐसे क्यों भाई? दिमाग हमेशा लगाते रहना है सवाल में। जब कह रहा है वो थर्मो रेगुलेशन, तो ऑस्मोटिक प्रेशर से क्या लेना देना।
C C C A A A B D D A Yati D, Shizuka C, Mamta D. अब सबको देख लेंगे, जल्दी कहेंगे सर ऑप्शन बदलना है, क्या देख लेंगे। जैसे हिडन बाउंसर माना, स्लो बाउंसर आता है, है ना, तो लास्ट मोमेंट में बाउंसर मारा लेकिन मैंने उंगलियां घुमा दी। कहाँ पे है, इनमें से कौन सा नॉट ट्रू है? नॉट ट्रू है, तो आंसर डी है। दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं। देखिए स्टेटमेंट वन तो हम तब से कह रहे हैं, एक्वेटिक एनिमल्स में क्या होता है, देखिए बाहर का जैसा उनका पानी है, जिस पानी में वो रह रहे हैं उसकी सैलिनिटी अलग है, तो उसके अनुसार वो अपने शरीर की भी सैलिनिटी, अपने शरीर में भी जो फ्लूइड्स हैं उसके अनुसार वो एक्सचेंज करवा लेते हैं और बदलते हुए प्रेशर के अनुसार एडजस्ट कर पाते हैं अपने शरीर को। तो इसी को क्या कहते हैं, ऑस्मो रेगुलेशन। तो एक्वेटिक एनिमल्स में ऑस्मो रेगुलेशन देखने मिलता है, जो कि क्या है, बिल्कुल सही बात है। अब कन्फर्मर क्या होता है? अब मैं चाहता था कि आप लोगों को देखिए यहाँ पे ना ये साइंस एंड टेक बायोलॉजी वाला पार्ट मैंने घुसाया है जानबूझ के, क्यों? क्योंकि एनवायरनमेंट में जरूरी है कुछ पार्ट। तो क्या है कन्फर्मर? देखिए कन्फर्मर और रेगुलेटर दो प्रकार से जीवों को बांटा जाता है। सिंपल शब्दों में कहूं, कोल्ड ब्लडेड सुना है? Cold blooded animal, warm blooded animal. हम क्या है, वार्म ब्लडेड एनिमल है, है ना। कन्फर्मर होता है कोल्ड ब्लडेड। कोल्ड ब्लडेड का क्या मतलब होता है? सांप को देखा है आप? देखा तो होगा, लेकिन आप लोगों ने शायद ये नहीं देखा होगा। आप लोगों ने शायद मगरमच्छ देखा होगा जू वगैरह में। ठंड में मगरमच्छ क्या करता है, देखा है जू में? धूप सेकता रहता है बैठ के। सांप भी क्या करता है, ठंड में देखोगे तो धूप सेकता रहता है। क्यों? क्योंकि बाहर का टेम्परेचर ठंडा है, वो अपने शरीर का टेम्परेचर रेगुलेट नहीं कर पाता जैसे हम करते हैं ना। बाहर का टेम्परेचर दो डिग्री हो, माइनस ट्वेंटी डिग्री हो, या बाहर का टेम्परेचर फोर्टी फाइव डिग्रीज हो, हम अपने शरीर का टेम्परेचर मेंटेन करते हैं थर्टी सेवन डिग्रीज पे। तो हम क्या हैं, वार्म ब्लडेड हैं, हम वार्म ब्लडेड हैं। स्नेक क्या होता है, वो नहीं कर पाता, बाहर ठंडा हो रहा है तो उसका शरीर भी ठंडा हो जाएगा बहुत ज्यादा, तो जाता है बेटा धूप में आराम से बैठेगा, चिल मारेगा। मगरमच्छ बहुत करते हैं, जूस वगैरह में जाओगे, धूप में बैठा हुआ है, ठंड में धूप सेक रहा है, है ना। तो वो क्या है, कोल्ड ब्लडेड को ही क्या कहते हैं, कन्फर्मर। कन्फर्मर कोल्ड ब्लडेड मर्डरर भी होता है, ठीक है। हाँ, धूप में पड़े रहते हैं सांप, वही उसी की बात हो रही है। तो कन्फर्मर और कुछ नहीं है, कोल्ड ब्लडेड है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला सवाल, इकोटोन बनने के लिए इनमें से कौन-कौन से पॉसिबल कंडीशन हो सकते हैं? क्लाइमेटिक कंडीशंस की डाइवर्सिटी, टेरेन का ऑब्स्ट्रक्शन, डिस्टर्बेंस या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो क्या है answer? D, all of the above, all of the above. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बिल्कुल सही जवाब, answer is D, all of the above. ये सारे पॉसिबल कंडीशंस हो सकते हैं इकोटोन बनने के लिए। अलग-अलग क्लाइमेटिक कंडीशंस बन रहे हैं तो उसके अनुसार अलग-अलग इकोसिस्टम हो सकते हैं। टेरेन अलग-अलग है, कहीं प्लेटू है, कहीं पहाड़ है, पथरीला है, कहीं स्टीप ग्रेडियंट है, कहीं पर जेंटल ग्रेडियंट है, तो उसके अनुसार कम्युनिटीज बदल जाएँगी, तो ये भी उनके बीच में एक इकोटोन हो सकता है। डिस्टर्बेंस है, कहीं पर जंगल है, कहीं पर उसे जला दिया गया है, तो ये डिस्टर्बेंस हो गया है, तो उससे भी अलग-अलग इकोटोन बन सकते हैं। तो answer is D, all of the above. हाँ, तो कोल्ड ब्लडेड को कन्फर्मर कहते हैं, जो हम हैं वार्म ब्लडेड या मैमल्स वार्म ब्लडेड होते हैं, इनको क्या कहते हैं? रेगुलेटर। क्यों? क्योंकि ये अपना शरीर का टेम्परेचर वगैरह रेगुलेट कर लेते हैं, रेगुलेट करने में ये सक्षम हैं, है ना। रेगुलेट करना मतलब मेंटेन करना। बाहर ठंडी हो गर्मी हो, सियाचिन भेजो या थार का डेजर्ट भेजो, टेम्परेचर शरीर का हम मेंटेन करते हैं। क्या है हम? रेगुलेटर। चलिए चलिए, statement one, snails and fish aestivation में चले जाते हैं कुछ, क्योंकि summer related problems like heat and drying से वो बच सकें। बैक्टीरिया, फंगी, लोअर प्लांट्स में थिक वॉल्ड स्पोर होता है जिसके द्वारा वो अनफेवरेबल कंडीशन सर्वाइव कर लेते हैं। बताइए क्या है जवाब? तो यहाँ पे मैंने पर्पसफुली बायोलॉजी के कुछ चैप्टर्स में घुसा हूँ मैं, जो कि एनवायरनमेंट से रिलेटेड हैं, जहाँ पे आपको कुछ चीज़ें हैं जो मालूम होनी चाहिए। साइंस एंड टेक वगैरह का भी टॉपिक इसमें मैंने इंक्लूड कर लिया है जो कि एनवायरनमेंट के साथ मैच कर रहा है।
D D D D D, सभी ने कह दिया डी। क्यों भैया, आप तो होशियार हो गए हैं सब। हाँ, स्लो बाउंसर भी पकड़ लेते हैं एक्शन से ही। Biology sir science and tech में आता है? हाँ ऑब्वियसली ना, बिल्कुल साइंस एंड टेक में ही आएगा ना। हाँ, तो इनमें से क्या ट्रू नहीं है पूछा गया था, कोई भी ट्रू नहीं, ऐसा नहीं है, तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू हैं। तो देखिए ठंड में क्या करते हैं जीव? हाइबरनेशन। गर्मी ज्यादा हो जाए तो क्या करते हैं? एस्टिवेशन। क्या करना है ये याद रखना है। ठंड में क्या होता है? हाइबरनेशन कुछ जानवरों के द्वारा, तो वहीं गर्मी में क्या होता है? गर्मी से बचने के लिए एस्टिवेशन होता है, है ना। ये आपको क्या करना है, याद रखना है। चलिए, वैसे ही बैक्टीरिया, फंगी, इनमें क्या होता है, इनका जो स्पोर होता है जिसके द्वारा ये डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं और स्प्रेड कर रहे हैं और फर्दर ग्रो कर रहे हैं, एक्सट्रीम कंडीशन से बचने के लिए इनका आप अगर देखें तो जो आउटर वॉल्ड, इनका जो आउटर वॉल होता है बहुत थिक होता है कि बाहर टेम्परेचर ज़्यादा हो, पानी की कमी हो, किसी भी प्रकार से इन पर नुकसान ना हो, ये बर्दाश्त कर जाए, सर्वाइव कर जाए, तो इसके लिए थिक वॉल्ड स्पोर्स होते हैं। तो आंसर क्या है? D, neither one not to. हाँ, हाइबरनेशन मतलब ठंड, गर्मी में एस्टिवेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Ecosystem अपना इक्विलिब्रियम मेंटेन करने में कैपेबल होते हैं। ये अपने species structure and functional processes को भी रेगुलेट कर लेते हैं। जरा बताइए क्या होगा जवाब? ये मेंटल कौन है और डबल मेंटल कौन है, ये जरा बताएं मुझे, क्लैरिटी दें। C C C C C C. चलिए आखिरी सवाल देखने वाले हैं इसके बाद हम। C C C, one and two both, one and two both, one and two both, दोनों ही स्टेटमेंट आप लोगों ने दिए हैं, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं। Ecosystem अपना इक्विलिब्रियम मेंटेन करते हैं, अपने species structure and functional processes को भी रेगुलेट कर लेते हैं, तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाते हैं। Answer is C, one and two both, both the statements are correct. चलिए आखिरी सवाल आज का। एनिमल्स अगर आप देखें अपने मेटाबॉलिक रेट को अवॉइड करने के लिए सो जाते हैं, है ना, अपने मेटाबॉलिक रेट को रिड्यूस करने के लिए, इसको क्या कहते हैं? डीप स्लीप में चले जाते हैं।
छत्तीसगढ़ नहीं आया हूं मैं कभी। दिवांजलि, स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड सवाल है। भालू वगैरह क्या करते हैं? अपने मेटाबॉलिक रेट को रिड्यूस कर लेते हैं। मालूम है ठंड हो गई है, पोलर बेयर, खाना नहीं मिलेगा, तो उनके पास मेटाबॉलिक रेट को स्लो करके सो जाते हैं, है ना। और फिर जब कंडीशंस ठीक होते हैं तब उठते हैं और खाने की तलाश में निकलते हैं। तो क्या कहते हैं? हाइबरनेशन। आंसर सी है, आंसर सी है। तो इसके साथ 25वें का सवाल हो जाता है C, answer is C, hibernation. बहुत बढ़िया। तो इसके साथ आज की क्लास यहीं पर करते हैं समाप्त। जल्दी से बता देता हूँ, Selection se Pyar सेल है, प्यार व्यार तो बेटा धोखा है, पढ़ लो, यही मौका है। तो 13 और 14 फरवरी यानी आज और कल हम रन कर रहे हैं। तो पच्चीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको सब्सक्रिप्शन मिल रही है। कौन सा कूपन कोड यूज़ करेंगे? KINJAL, kinjal। क्यों क्यों यूज़ करेंगे? क्योंकि इससे आपको मिलता है मैक्सिमम डिस्काउंट। इससे ज़्यादा डिस्काउंट आपको और किसी कूपन कोड से कभी नहीं मिलेगा, नंबर वन। नंबर टू, आप मेरे फ्री कोर्सेज को भी सपोर्ट करते हैं, जैसे जिसका इस वक्त आप फ़ायदा भी उठा रहे हैं। तो इस प्रकार के कोर्सेज को मैं और ज़्यादा आप तक ला पाता हूँ। इसमें आपको GS course, optional course, subject course, CSAT के कोर्सेज मिलते हैं 16 महीने की सब्सक्रिप्शन में। तो दाम भी हमने कम किया है, सब्सक्रिप्शन भी हमने 4 महीने बढ़ा दी है, तो ये इसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। बाकी आपको मालूम है आज हमारी मास्टर क्लास भी होगी कितने बजे? 3:30 बजे। तो टेस्टबुक ऐप को डाउनलोड कर लें, फ्री ऑफ कॉस्ट है। 3:30 बजे हम जुड़ेंगे और मास्टर क्लासेस हम रन करेंगे उस वक्त, तो उसमें भी आप ज़रूर जुड़िए। 3:30 बजे आपसे मुलाकात होगी और वहाँ पर ही मैं पीडीएफ भी आप लोगों के साथ टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा, तो आप उसको भी डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए, तो इसके साथ आज की क्लास यहीं पर करते हैं समाप्त। 3:30 बजे वापस होगी मुलाकात। Thank you so much, bye bye, do take care.